ओम नमस्षिवाए स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाएंगे टमाटर की खट्टी मिठी चट्नी आगे बढ़ने से पहले प्लीज सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल सबसे पहले टमाटर ले उन्हें दो कर छोटे चोटे चोटे टुक्रों में काट ले लाल मिर्च को भी चोटे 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 टुक्रों में काट ले अब देसी घीले उसे गरम करें घी जब गरम हो जाए उसमें जीरा अजवाइन और सोफ डाल कर हलका सा भूने अब इसमें कटी हुई लाल मिर्च मिलाएं लाल मिर्च को भूनें जब लाल मिर्च भून जाएं तो उसमें कटे हुए टमाटर डाल दें टमाटर को दो-तीन मिनट भूनें फ्रीज में सैंधा नमक और काली मिर्च मिला दें टमाटर को ढख कर तीन-चार मिनट के लिए पकाएं अब इसमें थोड़ी सी चीनी डाल दें और लगातार हिलाते हुए इसे पकाएं चीनी जब पिगल जाए तब टमाटरों को ढख कर धीमी आँच पर दो-तीन मिनट के लिए पकाएं अब इसमें एक निपू का रस मिलाएं टमाटरों को दो-तीन मिनट और पकाएं लीजिए त्यार है स्वादिश टमाटर की खट्टी मिठी चट्नी आप इसे चाहे ऐसे खाएं या ग्राइंडर में इसे ग्राइंड कर लें टमाटर की खट्टी मिठी चट्नी को दोसे के साथ खाएं इंजोई करें क्ष्टी माटर की खट्टी मिलाएं हुआ है